हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा DMI finance की तरफ से आपको google pay application में pre approved personal loan दिया जाता है। इस लोन को आप इंस्टेंटली अवेल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई भी इनकम प्रूफ नहीं देना होता है। इस video में आपको लाइव प्रोसेस के साथ google pay application से इस लोन को अप्लाई करने का complete process दिखाने वाला हूँ। और अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साइड में बेल नोटिफिकेशन है ऑन कर ले, जिससे मेरे हर लेटेस्ट न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको google pay application को ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लिया हूँ। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको लोन्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको लोन्स पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं DMI finance की तरफ से आपको प्री अप्रूव्ड लोन ऑफर दिया जा रहा है। इस लोन को आप इंस्टेंटली अवेल कर सकते हैं। यहाँ पे जो लोन अमाउंट है मिनिमम दस हज़ार रुपये से लेकर के एक लाख रुपये तक को आप इस लोन को अवेल कर सकते हैं। और यहाँ पे मंथली रीपेमेंट स्टार्टेड एट दो सौ अठहत्तर रुपये, टेन्योर मंथ यहाँ पे सिक्स मंथ और लॉन्गर। इसके बाद यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट फिफ्टीन परसेंट है। अगर आप इस लोन को लेना चाहते हैं तो यहाँ पे इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें, हम आपको लाइव प्रोसेस यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। लिखा गया है बिगिन your loan application, आपको यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके सामने यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पे आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन देना होगा। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछ रहा है, आप एक सैलरीड पर्सन है या सेल्फ एम्प्लॉय हैं, तो आपको यहाँ पे इन दोनों में से सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पे एक सैलरीड पर्सन हूँ, चलिए यहाँ पे सैलरीड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर फिल कर देना है। चलिए यहाँ पे मैं अपना पैन कार्ड नंबर टाइप कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अपना पैन कार्ड नंबर टाइप कर दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं पैन कार्ड नंबर टाइप कर दिया। इसके बाद आपके पैन कार्ड में जो नेम है उस नेम को आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। मैं यहाँ पे नेम को भी टाइप कर देता हूँ फ्रेंड। नेम को टाइप करने के बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पे नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। मैंने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को भी टाइप कर दिया। इसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पे जितना भी लोन का रिक्वायर है उस लोन अमाउंट को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। चलिए यहाँ पे मैं लोन अमाउंट को वन लाख सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना करंट एड्रेस फिल कर देना है। लाइन वन में मैं यहाँ पे अपना करंट एड्रेस फिल कर दिया। इसके बाद लाइन टू में भी आपको करंट एड्रेस फिल कर देना है। और नेक्स्ट आपको यहाँ पे पिन कोड फिल कर देना है। पिन कोड मैं यहाँ पे फिल कर दिया हूँ। इसके बाद सिटी आपको यहाँ पे अपना स्टेट भी फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पे लैंडमार्क और इसके बाद यहाँ पे आपको रेसिडेंट टाइप सेलेक्ट कर लेना है। आपका खुद का घर है, रेंटेड है, यहाँ पे हमारा खुद का घर है, मैं ऑनेट को सेलेक्ट कर लिया हूँ। इसके बाद आप जहाँ पे रहते हैं आपको कितना ईयर्स और मंथ हो गया है आपको यहाँ पे फिल कर देना है। यहाँ पे टेन ईयर्स में फिल कर दिया। इसके बाद आपको मंथ फिल कर देना है।
और इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे टर्म्स कंडीशन को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। यहाँ पे चेक बॉक्स को टिक करेंगे। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन देना होगा। यहाँ पे सबसे पहले आपका मंथली इनकम पूछ रहा है, आपको यहाँ पे मंथली इनकम को फिल कर देना होगा। इसके बाद टोटल वर्क एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे फिल कर देना है। चलिए इन दोनों डिटेल्स को मैं सबसे पहले फिल कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं मंथली इनकम को फिल कर दिया हूँ। इसके बाद आपको टोटल वर्क एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद वर्क एड्रेस, आप जहाँ पे वर्क करते हैं वहाँ का एड्रेस आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। यहाँ पे लाइन वन में मैं अपना एड्रेस फिल कर दिया। इसके बाद लाइन टू में भी आपको अपने ऑफिस का एड्रेस फिल कर देना है। यहाँ पे सिटी और स्टेट आपको फिल कर देना है और लैंडमार्क आपको यहाँ पे टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। चलिए यहाँ पे मैं ओटीपी को फिल कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे ओटीपी को फिल कर दिया है। इसके बाद सबमिट पे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हमारे सामने यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है। इसके बाद यहाँ पे आपको कस्टमाइज ऑफर दिखाया जा रहा है। इस लोन अमाउंट को आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं और टेन्योर मंथ को भी आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। जितना भी आपको लोन का रिक्वायर है यहाँ से आपको लोन अमाउंट को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे लोन अमाउंट को मैं यहाँ पे कम कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप लोन अमाउंट को यहाँ पे कर सकते हैं कम। इसके बाद आपको यहाँ पे लोन अमाउंट दिखाया जाता है। इस लोन अमाउंट को आपको पूरा रिव्यू कर लेना है। यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स देखने को मिल जाता है। तो चलिए यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करके नीचे चलते हैं। यहाँ पे आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आप अपना डिटेल्स चेक कर सकते हैं लोन अमाउंट का। इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे कंटिन्यू लिखा गया है, कंटिन्यू पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया हूँ। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड हमारे सामने यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है। अब आपको यहाँ पे केवाईसी करना होगा। नीचे यहाँ पे लिखा गया है स्टार्ट केवाईसी, आपको यहाँ पे स्टार्ट केवाईसी पे क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पे इस पर क्लिक कर दिया हूँ। इसके बाद यहाँ पे dmi finance की तरफ से आपको केवाईसी करना होगा। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो रहा है। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर फिल कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और कंटिन्यू पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिजी लॉकर की तरफ से यहाँ पे केवाईसी हो रहा है। इसके बाद आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक सेल्फी लेना होगा। मैंने यहाँ पे अपना सेल्फी ले लिया हूँ। इसके बाद आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाता है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं केवाईसी हमारा कंप्लीट हो गया है। इसके बाद क्लिक here continue पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर दिया। इसके बाद दोबारा आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा केवाईसी सक्सेसफुल कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स देना होगा। इसी बैंक अकाउंट में आपका लोन अमाउंट क्रेडिट किया जाएगा। चलिए यहाँ पे मैं अपना बैंक डिटेल्स दे देता हूँ। यहाँ पे लिखा गया है सेटअप बैंक डिटेल्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर दिया हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आपको बैंक का नेम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अकाउंट टाइप यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अकाउंट नंबर और इसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड और यहाँ पे अकाउंट होल्डर का नेम। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं योर पेमेंट वाज सक्सेसफुल लिखा गया है। आपको यहाँ पे वेट नहीं करना है, यहाँ पे आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंग्रेचुलेसन लिखा गया है। इसके बाद आपको क्लिक here to continue पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है। इसके बाद आपको दोबारा फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं दोबारा फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट पेज ओपन हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटअप बैंक डिटेल्स यहाँ पे ये भी सक्सेसफुल हो गया है। इसके बाद आपको यहाँ पे रिव्यू लोन लिखा गया है, यहाँ पे आपको इसको पूरा रिव्यू करना होगा। तो चलिए यहाँ पे रिव्यू एग्रीमेंट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका लास्ट स्टेप है। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको रिव्यू कर लेना है लोन अमाउंट को। इसके बाद नीचे यहाँ पे टर्म्स कंडीशन दिए गए, इसको आप एक्सेप्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पे इस चेक बॉक्स को मैंने टिक किया और एक्सेप्ट में क्लिक कर देता हूँ। एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग योर इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लिखा गया है, आपको थोड़ी देर वेट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं your loan is approved and on the way your bank account. यहाँ पे आपके बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट क्रेडिट कर दिया गया है। अब आपको अपना बैंक अकाउंट एक बार चेक कर लेना है। यहाँ पे इस तरीके से आप गूगल पे से आप लोन अमाउंट को ले सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कर दीजिए लाइक, और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए, चैनल से आपको कुछ नॉलेज मिलता है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और गाइस नीचे कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए, मैं उस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा फ्रेंड। तो चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।